अकली खवरें बात करते हैं रीवा की जहा जैन समासदार विश्विसांती के लिए यग पूजा की जा रही है जिसके लिए फोर्ड रोड इस सिज जैन मंदिर में बेदे इस्थापना पूजा की जाएगी जहां मूर्ते स्थापना की जाएगी आयोजित कारकरम के संबन में धर्माव लंबियों ने बताया कि हमारे रीवा के लिए सोभागी की बात है कि इस तरह के कारकरम का आयोजन रीवा में किया जा रहा है। आयोजित होने वाले महायगी की सोभा यात्रा फोर रोड प्रकास चौराहे से स्टैचू चौराहा होते हुए सिल्पे प्लाजा से सहर का भ्रमर कर कारकरम इस्थल पहुची। आई आपको दिखाते ही कारकरम की कुछ जल किया और सुनाते ही पूरे आयोजन और इसके महत्व को लेकर जानकारों का क्या कहना है। आज हमारे रीवा का बहुत भागशाली तेवार है और हमारे यहां बेदी पत्रिष्ठा होने जा रही है। मंदर में विश्व शांती महायग होने जा रहा है। इसी के उपलक्ष में स्टेचु चोरहा से लेकर के सिल्पी पिलाजा होकर के पूरे नगर भिमन कराया गया। और आज महायग बेदी सोधन और भूमी पूजन और बूर्तियों का बेठाना बेदी पर प्रतिष्ठित होने जा रहा है। इसी के उपलक्ष में आज हम लोगों ने बहुत उसाय से सभी लोगों ने भाग लिया और जलूस में कत्रित होगे और पूजन पाठ किया। और बाहर से जो लोग आए हैं उन्होंने बहुत ही जोर तोर से भाग लिया। और आज हमारे रीवा नगर में ये पहला उसर है कि चार मूर्तियां आई हैं। उसमें से सभी लोगों ने दर्शन किये पूजा अर्चना की। यही हमारी कामना है कि सभी लोग अच्छे से पूजा अर्चना की हैं। इसके पश्यात सभी लोगों का बाश्चल भोजन होगा साथ में और रात में सांस्रित कारिकम किये जाएंगा। यह दस ग्यारा तारीक से तेरा तारीक तक चलेगा। और इसके बाद समापन होना है तेरा तारीकों महायग के बाद महायग के बाद मोगा विधान होगाध और इसके बाद समापन होगा। मैं अंजली जैन रीवा, होड रोड नमस्कार रिवा, मैं हूँ भानुपंडिक और मैं हूँ अनीता भड़ और हम आरे हैं आपकी शेह रिवा 11 दिसेम्में 2020 कृष्णा राजकपूर ओडियोटॉरियम में एक सुरो की महतल सजाने जिसका नाम है उड़ा अन्य शाम गजल एक शाम सूफी संगीत के नाम में अपन यूदे उपकार फाउंडेशन के तरस से अनामी का शुक्ला जी का जिन्होंने हमें भीवा शेहर आमधिक किया सूफी यू अल्देट